तो आज की इस वीडियो में हम एक और छोटा सा practical परफॉर्म करने वाले हैं आपके सिलेबस का। तो यहाँ पे तीन टेस्ट ट्यूब हैं और तीन में से पहली टेस्ट ट्यूब में मैं नॉर्मल वाटर ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद जो आपके पास सेकंड टेस्ट ट्यूब है उसमें हम गर्म पानी ऐड कर रहे हैं, हॉट वाटर। और हॉट वाटर के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, आपका जो किचन में आप ऑयल यूज़ करते हो वो ऐड कर रहे हैं। और तीसरे टेस्ट ट्यूब को हम खाली छोड़ देते हैं। अब तीनों के अंदर क्या करना है, हमें एक एक आयरन नेल डाल देनी है। जो टेस्ट ट्यूब सी है हमारे पास वो खाली है जो, इसमें ताकि कोई मॉइस्चर ना रहे या फिर जो भी हो वो एब्जॉर्ब हो जाए, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, इसमें ऊपर हमने थोड़ा सा कॉटन इंसर्ट कर दी, ठीक है। अब इन तीनों टेस्ट ट्यूब को कम्प्लीटली ऊपर से ढकने वाले हैं, तो उसके लिए मैं तीनों को टेप से चिपका रहा हूँ ऊपर। और अब हम इसको एज it is छोड़ने वाले हैं अगले एक दो दिन के लिए, और उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा इसका कंसेप्ट। तो तीन दिन अब हमें कंप्लीट हो गए हैं और तीनों के रिजल्ट्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये सबसे पहली टेस्ट ट्यूब है जो हमने इतनी पानी से भरी थी और बाकी को खाली रहने दिया था। तो देखो इसमें जो है rusting हो गई है, मतलब इतनी हुई है कि पानी का कलर में ही आपको दिख रहा है कि rusting हो गई है, बढ़िया सही लेवल की। क्यों? क्योंकि जो आयरन नेल थी वो एक्सपोज हुई एयर प्लस वाटर के साथ में। यहाँ तक इसको वाटर मिला, यहाँ तक ये बाकी एयर से भरी हुई थी, तो एयर और वाटर के साथ में एक्सपोज होने के बाद इस पर rusting हो गई, ठीक है। उसके बाद दूसरी नेल थी मेरे पास, यहाँ पे वाटर में एक्सपोज है नेल। उसके बाद यहाँ पे क्योंकि हमने क्या किया था, ऑयल ऐड कर दिया था, तो जो ऊपर एयर थी वो नीचे नहीं जा पाई, तो इसलिए इसमें क्या हुआ, rusting नहीं हुई, क्योंकि सिर्फ वाटर में एक्सपोज होने से आयरन को क्या होता है, हमारी कोई rusting प्रोसेस हमें देखने को नहीं मिलता, rusting देखने को नहीं मिलती। और थर्ड था मेरे पास जो सिर्फ एयर में था, इसको मुझे निकालना पड़ेगा। तो ये जो है मेरे पास तीसरा रिजल्ट है जो खाली टेस्ट ट्यूब में थी, इसमें पार्शियली rusting हुई है, है ना। क्यों हुई है वो उसका भी रीज़न बताता हूँ। होनी नहीं चाहिए थे, बट अगर ये पूरी तरीके से ड्राई होती अंदर, क्योंकि इन दिनों बरसात का मौसम है और ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, तो जो एयर थी उसमें मॉइस्चर था, और मॉइस्चर का मतलब क्या है, इसमें पानी भी था और एयर, एयर भी थी, इसलिए इसमें जो है पार्शियली आपको rusting देखने को मिल रही है। तो इससे हमने क्या कंक्लूजन निकाला कि आयरन में rusting होने के लिए पानी और एयर दोनों की प्रेजेंस ज़रूरी होती है।